Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, ये है हमारे अमावस्या वाले दिन का पार्ट टू। उस दिन हम गौशाला जाने के बाद दशहरा मेला भी गए थे। मतलब जो मेला लगता है वो दशहरे तक लगता है, इसलिए वहाँ Roshan ground दशहरा mela कहते हैं वहाँ। तो उसका वीडियो मैं पहले वाले ब्लॉग में नहीं डाल पाई क्योंकि ब्लॉग ज़्यादा बड़ा हो जाता, तो इसलिए मैंने उसका पार्ट टू कर दिया। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ हम चले गए दशहरा मेला, जो यहाँ होशियारपुर का Roshan ground का दशहरा mela कहलाया जाता है, जो मतलब बहुत फेमस है यहाँ का। तो ये पूरे दस से बारह दिन, पंद्रह दिन चलता है। दशहरे वाले दिन ही ये ख़त्म होगा। तो बच्चे जिद कर रहे थे दशहरे में जाने की, मतलब सॉरी मेले में जाने की, तो इसीलिए हम लोग बच्चों को साथ में लेकर चले गए। तो काफ़ी अच्छे झूले होते हैं, बच्चों के लिए अच्छा है, बड़ों के लिए भी काफ़ी सारी शॉपिंग की चीज़ें हैं, किचन की चीज़ें हैं, क्रॉकरी वगैरह, बहुत बहुत सारा सामान मिलता है यहाँ पे। तो लगे हाथ में भी थोड़ी सी शॉपिंग कर लूँगी। तो हम आ गए हैं दशहरा मेला में। यहाँ पे ये भूत बंगला था, रुचिका भूत बंगले में जाने की जिद कर रही थी, लेकिन मुझे तो लगता है भाई डर, तो मैं तो गई नहीं रुचिका के साथ। तो यहाँ कुंज ले रहा है झूले, आते ही इनको झूले दिख रहे हैं तो ये झूले ले रहे हैं। रुचिका ने नहीं लिया, तो ये छोटे बच्चों का था। उसके बाद हम आ गए अपनी शॉपिंग पे। यहाँ काफ़ी सारे क्रॉकरी का सामान था, तो बहुत अच्छा था। तो यहाँ अचार की बर्नियाँ और किचन की, ये देखो ये कुल्हड़ वगैरह मिट्टी के बने हुए हैं। काफ़ी काफ़ी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें थी, मतलब यहाँ से जाने का मन ही नहीं कर रहा था। तो मैंने यहाँ काफ़ी सारी चीज़ें खरीदी, एक ट्रे ली, एक अचार वाली बर्नी ली, काफ़ी सारी चीज़ें ली। तो बहुत अच्छा लगा। ये वाला सेक्शन मैं छोड़ ही नहीं रही थी, मैं सारा टाइम मैं यहीं पर ही खड़ी थी। आपको ज़्यादातर वीडियो यहीं की दिखाई देगी। ये काफ़ी सारी चीज़ें थी, बहुत अच्छी अच्छी थी, जो किचन में बहुत ज़्यादा क्यूट लगती। और ये यहाँ पर मैंने कुछ ये यहाँ एक प्लांट के लिए मुझे पॉट चाहिए था, स्नेक प्लांट के लिए, वो प्लास्टिक वाले में ही पड़ा है अभी तक, लेकिन मुझे ये कलर कुछ पसंद नहीं है, वाइट है तो मुझे वाइट नहीं, कुछ ऑरेंज या कुछ डार्क कलर लेना था, वो यहाँ मुझे नहीं मिला, इसलिए मैंने नहीं लिया। और ये छोटे छोटे कप प्लेट्स कितने क्यूट हैं, ये भी बहुत प्यारे थे, लेकिन किस काम के, इसलिए मैंने लिए नहीं। और बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें थी, देखिए आपको दिख रही होंगी। ये छोटे छोटे सॉस चटनी वगैरह डालने के लिए, ये रे जार सारे अचार वगैरह के लिए, चटनियों के लिए जार बहुत बहुत ज़्यादा सुंदर थे। ये 150 की ट्रे ओनली, बहुत अच्छी थी, तो मैंने एक ले ली।
मतलब इतना सुंदर सामान था ना, मतलब बिना लिए यहाँ से कोई जा ही नहीं सकता। बहुत अच्छा सामान था। तो कॉस्टली था, ये नहीं है कि सस्ता था, मेला है तो सस्ता होगा, नहीं, सेम ही था। जैसे ऑनलाइन में हम जार देखते हैं ना, सेरेमिक वाले जार अचार के लिए बर, देखते हैं, तो वो छोटे छोटे तीन का सेट और ट्रे, तो वो थ्री फिफ्टी में भी यहाँ मिल रहा था। वही सेम चीज़ आपको ऑनलाइन फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगी। तो उसके बाद हम अपनी शॉपिंग करके फिनिश करके आए तो देखा, अरे ये tetoo वाले भैया के पास क्यों बैठे हैं? तो बताया इन्होंने कि मैं tetoo बनवाने वाला हूँ यार, मुझे तो बहुत डर लगता है। मैंने सोचा परमानेंट वाला नहीं होगा, टेम्परेरी होगा। कहते नहीं परमानेंट वाला tetoo बनवा रहा हूँ। तो मैंने कहा जी बनवाइए। तो इन्होंने बनवाया tetoo. जब तक ये tetoo बनवा रहे तब तक हम घूम फिर के आते हैं। उसके बाद बच्चों ने की थोड़ी सी पेट पूजा, मैंगो शेक पिया, कुंज ने पॉपकॉर्न लिया, मैंने भी कॉर्न्स ले लिए, स्वीट कॉर्न। उसके बाद इन्होंने अपना tetoo बनवाना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद में काफ़ी जगह हम घूमे, लेकिन मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई क्योंकि काफ़ी भीड़ थी। तो वहाँ कालीन थे काफ़ी सारे, मैट्स थे, फर्नीचर था काफ़ी सारा। मैं उसका शूट नहीं कर पाई क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ थी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि एक तो सैटरडे संडे था, सैटरडे था मतलब वीकेंड डे था, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा भीड़ थी, इसीलिए मैं ज़्यादा शूट कर नहीं पाई। तो यहाँ इनका tetoo बनकर हो होने वाला है तैयार। अभी पहले इन्होंने एक स्टिकर लगवाया लगाया है ताकि अच्छे से ड्रॉ हो जाए। उसके बाद उन्होंने जो पिन उठाई ना, मुझे तो उसको देखकर ही डर लग गया, तो मैं उसका वीडियो शूट ही नहीं कर पाई। तो मैं आपको दिखाती हूँ ये पूरा बनने के बाद। तो फ्रेंड्स ये हो गया है इनका tetoo बनकर तैयार। तो ये है शिव जी के भक्त। तो इन्होंने देखिए क्या बनवाया है, देखिए ये बना है, मतलब इंचेस के हिसाब से बनता है tetoo. तो ये फोर इंचेस का था, एक इंच का टू हंड्रेड रुपये होता है। तो इन्होंने एट हंड्रेड कुछ लिए थे, तो काफ़ी अच्छा tetoo बनाया। तो ये पंद्रह दिन बाद फिनिशिंग आएगी इसकी, अभी दो तीन दिन तक पेन रहेगा इसमें। उसके बाद इन्होंने दर्द बर्दाश्त किया तो अब कुछ खा पी रहे हैं। तो यहाँ कुंज को लेने हैं झूले, तो मैं यहाँ उसकी टिकट कटवा रही हूँ कुंज के लिए ताकि वो झूले ले सके। तो फ्रेंड्स पूरा मेला घूमने के और खाने पीने के बाद और कुछ शॉपिंग करने के बाद हम चल दिए ग्राउंड से बाहर की ओर, मतलब मेले वाले ग्राउंड से बाहर की ओर, क्योंकि आज था ग्रहण, चंद्र ग्रहण था। यहाँ तो ज़्यादा इफेक्ट नहीं था इंडिया में, लेकिन फिर भी साढ़े आठ बजे ग्रहण स्टार्ट होने वाला था, इसीलिए हमने जल्दी जल्दी जाने का सोचा क्योंकि जल्दी जाएंगे और कुछ खाना भी तो बनाएंगे। उसके बाद यहाँ हमने ये भूत जो ये है वो लेने का सोचा क्योंकि हम शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं तो उसमें काम आएंगे, तो यहाँ हमने लिया। उसके बाद हम लास्ट में आते आते हमने भेलपूरी खाई। और फ्रेंड्स आज का व्लॉग आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, और अगर वीडियो अच्छी लगी और आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर मत जाना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय।
ਲੰਗਣ ਨਾ ਰਾਤ ਲੰਗਣ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ।